नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. 2014 से पहले नरेंद्र मोदी जी कहते थे कि मैं किसी लुटेरे का पंजा देश की तिजोरी पर नहीं पड़ने दूँगा, लेकिन आज हालत क्या है? हालत यह है कि देश का चौकीदार होने का दावा करने वाले देश के प्रधानमंत्री अपनी चौकीदारी के अंदर अपनी चिड़िया को नहीं बचा पा रहे हैं। उनकी चिड़िया हैक कर ली गई है। नरेंद्र मोदी जी का ट्विटर अकाउंट हैक कर लिया गया, और वो भी कब? एक साल के अंदर दो बार। एक साल के अंदर दो बार जो है वो नरेंद्र मोदी जी का ट्विटर अकाउंट हैक कर लिया गया। और नरेंद्र मोदी जी डिजिटल इंडिया, ये इंडिया, वो इंडिया, मैं चौकीदार तू चौकीदार, ये नारे ये जुमले ये देते रह गए, लेकिन सच्चाई वो मोदी जी के नाक के नीचे है, बस देख नहीं पा रहे। ये खबर आप देखिए, नरेंद्र मोदी जी का जो ट्विटर अकाउंट है वो हैक कर लिया गया और उसको लेकर के बवाल मचा हुआ देश भर के अंदर। देर रात पीएम मोदी का ट्विटर, ट्विटर अकाउंट हैक हुआ। हैकर्स ने बिटकॉइन को लीगल करने का ट्वीट किया, ट्विटर ने शुरू की जांच। तो ये, ये आप स्क्रीनशॉट देखिए, ये जो है वो नरेंद्र मोदी जी के ट्विटर अकाउंट से ट्वीट किया गया। India has officially adopt bitcoin as legal tender. Bitcoin को नरेंद्र मोदी जी के ट्विटर अकाउंट से लीगली बताया गया है कि हमने इस पर कानून बना लिया, हमने इसको अडॉप्ट कर लिया है। और नरेंद्र मोदी जी के बारे में लोग वैसे भी यकीन कर लेंगे, क्योंकि वो अचानक से कुछ भी ट्वीट करेंगे, कुछ भी अचानक से टीवी पर आकर ये बोल देंगे और वही चीज़ लागू हो जाती है। और यही चीज़ जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। लेकिन सोच करके देखिए, जो लोग कहते थे कि मैं चौकीदार बन करके बैठूंगा, आपके पहरेदार बन करके बैठूंगा, देश की सीमाओं को लेकर के, देश के खजाने को लेकर के, कहीं पर कोई परिंदा पर नहीं मार पाएगा, लेकिन उनकी अपनी चिड़िया वो बेचारी जो है वो हैक हो गई है। इससे ज्यादा जो है वो हकीकत और जुमले में आपको अंतर क्या समझ में आएगा? अगर अभी भी किसी को हकीकत और जुमले में अंतर नहीं समझ में आ रहा कि वो सब जुमले थे और हकीकत ये है, तो फिर आप जो है मुगालते में रहिए। अब इसको लेकर के जो है वो पीएमओ के ट्विटर हैंडल से सफाई दी गई है। ये आप देखिए, पीएमओ के ट्विटर हैंडल से जानकारी दी गई है कि नरेंद्र मोदी जी का जो ट्विटर अकाउंट था वो कॉम्प्रोमाइज हो गया था, हैकिंग सब जो है वो इस्तेमाल नहीं किया गया, कॉम्प्रोमाइज हो गया था और अब जो है सब कुछ ठीक है। लेकिन सोच करके देखिए, नरेंद्र मोदी जी का ट्विटर अकाउंट हैक होता है और उसके बाद में देश के प्रधानमंत्री का ट्विटर अकाउंट हैक होता है और नरेंद्र मोदी की सरकार उसको ठीक नहीं करवा पाती, उससे पहले स्क्रीनशॉट लिए जा चुके थे। किस तरह से जो है वो देश चल रहा है, ये वाकई अपने आप में हैरानी भरा है। कैसे जो है कहीं पर भी कुछ भी हो जा रहा है। देश के प्रधानमंत्री का अगर ट्विटर अकाउंट अगर वो सेफ नहीं है तो आपके बैंक अकाउंट, हमारे बैंक अकाउंट और तमाम चीजें जो है वो कहां पर सेफ है, कहां पर हम लोग और आप लोग सेफ हैं, कहां पर जो है वो नरेंद्र मोदी जी बात करते हैं डिजिटल इंडिया की, तो कैसे जो है वो लोगों को विश्वास दिलाएँगे कि आपका पैसा जो आप लेन देन कर रहे हैं, लोग पेटीएम से और तमाम तरह से जो है वो लेन देन करते हैं, तो वो कैसे सुरक्षित है? कोई भी कुछ भी आएगा हैक कर लेगा। और कितने लोगों का हैक होता है, कितने लोगों के रातों रात अकाउंट जो है जीरो हो जाते हैं। सोच करके देखिए इन लो, उन लोगों को जो है कितना असर पड़ेगा। अब देखिए सूर्य प्रताप सिंह ने इसको लेकर के ट्वीट किया है, देश में प्रधानमंत्री का ट्विटर अकाउंट सुरक्षित नहीं है। बढ़ते डिजिटल ट्रांजैक्शन के बीच में अगर साइबर सुरक्षा की स्थिति है तो गरीब जनता में असुरक्षा का भाव पैदा हो जाता है। जागरूक अभियान जरूरी है। लोग लगातार ऑनलाइन ठगी के शिकार हो रहे हैं और रोज करोड़ों रुपए लूटे जा रहे हैं। आप ये बताइए कि एक गाँव देहात का आदमी जब ये खबर सुनेगा कि मोदी जी का ट्विटर अकाउंट हैक हो गया, तो फिर वो कैसे जो है वो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की तरफ बढ़ेगा आगे? कैसे डिजिटल इंडिया का सपना जो है वो साकार होगा अगर नरेंद्र मोदी जी अपने खुद का जो ट्विटर अकाउंट है उसको सेफ नहीं कर पा रहे हैं। और इससे पहले भी जो है दिसंबर सितंबर 2020 में सितंबर 2020 में नरेंद्र मोदी जी का ट्विटर अकाउंट हैक हुआ था और तब भी जो है वो हैकर्स ने पीएम केयर में बिटकॉइन को डोनेट करने के लिए कहा था और कई सारे ट्वीट किए थे। ये बिटकॉइन वाले मोदी जी के जो है वो पीछे पड़े हुए हैं, लेकिन सरकार इतनी बात को समझ नहीं पा रही है। अभी मोदी जी की सरकार ने संसद के अंदर बिटकॉइन को लेकर के जो है वो सख्ती दिखाई थी और अब जो है ये सीधे सीधे बिटकॉइन ने फिर से हमला बोल दिया। तो क्या सरकार के पास में इतना दिमाग नहीं है कि जब हम बिटकॉइन के ऊपर अटैक कर रहे हैं तो बिटकॉइन भी हम पर अटैक करेगा? और क्या कोई एक्स्ट्रा सिक्योरिटी मेजर्स वहां पर लिए गए कि नहीं लिए गए? ये कई कई सारे सवाल हैं। सूर्य ये आपको देखिए श्रीनिवास बीवी ने जो है इसको लेकर के ट्वीट किया है। श्रीनिवास बीवी ने लिखा है, संयोग था या प्रयोग था, हैकर्स को भी पता है भारत में बिटकॉइन बेचने के लिए सबसे बड़ा सेल्समैन कौन है। अब देखो ये तंज मार रहे हैं, लेकिन कुछ कुछ जो है सच्चाई भी लगती, कई सारे जो है वो संस्थाएं बिक गई है मोदी जी के राज में। पहले कहते थे देश नहीं बिकने दूंगा, देश नहीं झुकने दूंगा, लेकिन देश बिक भी रहा है और आज ये हैक होकर के प्रधानमंत्री का ट्विटर अकाउंट वो देश झुक भी रहा है। एक इंटरनेशनल लेवल पर जो है हमारी इस तरह से साख गिरती भी है। आखिरकार जो है भारत के प्रधानमंत्री का ट्विटर अकाउंट सेफ नहीं है। और इसको लेकर के देखिए आप, प्रीति गांधी बीजेपी की नेता है, उन्होंने ये ट्वीट किया था जब राहुल का गांधी का जो ट्विटर अकाउंट जो है वो हैक हुआ था, उस वक्त में ट्वीट किया था इन्होंने। ये ट्वीट किया था इन्होंने 1 दिसंबर 2012 को। और ये ट्वीट में इन्होंने लिखा था कि अगर आप जो है अपने ट्विटर अकाउंट को सेफ नहीं रख सकते हैं तो आप कैसे जो है वो 130 करोड़ भारतीयों के देश को चलाएंगे। और आज लोगों ने इसको कट लगा करके राहुल गांधी की जगह पर नरेंद्र मोदी लिख करके इसको वायरल कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी अगर अपने ट्विटर अकाउंट को सेफ नहीं रख सकते हैं तो फिर कैसे जो है वो देश चलाएंगे। अजीत सिंह ने इसको लेकर के लिखा है, अगर देश में प्रधानमंत्री का अकाउंट हो, हैक हो सकता है तो फिर क्या सुरक्षित है।
चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के साथ में हेलीकॉप्टर के हादसे के बाद में प्रधानमंत्री के ट्विटर या ट्विटर के साथ में यह हादसा होना, यह सोशल मीडिया से ज्यादा राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा है। तो सोच करके देखिए, देश में कुछ भी हो जा रहा है। कभी हमारे डिफेंस जो सीडीएस हैं उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हो जा रहा है, जानकारी मिल नहीं पा रही क्या कैसे हुआ है, और ऐसा हेलीकॉप्टर जो कभी क्रैश हो नहीं सकता वो हेलीकॉप्टर क्रैश हो जा रहा है। और एक ऐसा अकाउंट ट्विटर पर, एक ऐसा अकाउंट जो कभी हैक नहीं हो सकता वो हैक हो जा रहा है। तो आखिरकार देश में जो छप्पन इंच की जो सरकार की बात की जाती है, जो दावे किए जाते हैं, जो चौकीदार चोर चौकीदार के नारे दिए जाते हैं, चोर तो मैं गलती से बोल गया, वैसे बीजेपी कांग्रेस की तरफ से नारा दिया जाता है चौकीदार चोर है। तो फिर आखिरकार जो है सवाल ये उठता है, बड़ा सवाल है, मजबूत सवाल है, और गहराई से इसको आप सोचिए कि फिर कौन सुरक्षित है और कैसे सुरक्षित है। प्रधानमंत्री जी अपने अकाउंट को अगर सेफ नहीं कर पा रहे हैं, अपनी चिड़िया की चौकीदारी नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर कैसे जो है देश को चलाएंगे? अगर कोई और होता तब तक तो गोदी मीडिया जो है उस पर टूट पड़ती, बीजेपी के नेता टूट पड़ते, लेकिन नरेंद्र मोदी की बात है, इसलिए सब सब और जो है वो सन्नाटा है। और कह दिया जाएगा कि ये जो है रूटीन की बात है। कमाल की बात है, अगर नरेंद्र मोदी जी का, देश के प्रधानमंत्री का ट्विटर अकाउंट इस तरह से हैक हो जाना, और वो किसी को अगर खलता नहीं है, किसी को चुभता नहीं है, किसी को डर नहीं सताता है, तो फिर आप जो है वो एक ऐसे दौर में जा चुके हैं, आपकी मानसिकता एक ऐसे स्थिति में पहुंच चुकी है कि आपको फिर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जब आपको झटका लगेगा, जब निजी तौर पर आप पर बात आएगी, तब आपको समझ में आएगा। बहरहाल इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को सच्चाई का पता चले, लोगों को समझ में आए कि वास्तविक स्थिति है क्या और दिखाया क्या जा रहा है। इस खबर को लेकर, इस वीडियो को लेकर आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें, और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।